हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट का यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं electrical panel को टेम्परेचर कंट्रोलर ऑटोमेटिकली कैसे सेट किया जाए, या मैं आपको सरल भाषा में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ कि हमारे जो इलेक्ट्रिकल पैनल्स रह गए, मान लो कि ये जो panel आपके न-, सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, ये एक industry का panel है। industry में काफ़ी सारी मशीन्स, काफ़ी सारे कनेक्शंस, काफ़ी सारे लाइट्स के कनेक्शन रहते हैं और सभी को कंट्रोल इसी सिस्टम के ज़रिए किया जाता है, करेक्ट। कभी कभार क्या होता है कि कोई सिस्टम में गड़बड़ी हो गई तो यहाँ पे हमारा जो panel रहता है electrical panel, उसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है। टेम्परेचर ज़्यादा हो गया तो आग लगने की संभावना बढ़ जाती है। हो सकता है कि कूलिंग सिस्टम आपका ऑलरेडी इनबिल्ट है, लेकिन उसमें भी काफ़ी सारी दिक्कतें हैं। आप चाहते हैं कि आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाए एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से ज़्यादा है, और आप आपके मोबाइल के ज़रिए कूलिंग सिस्टम्स को या दूसरे कोई सिस्टम्स को बाईपास कर सको या कूलिंग सिस्टम को चालू या बंद कर सको। इतनी बड़ी चीज़ खाली एक आपके मोबाइल से आपको कंट्रोल करनी है। तो क्या ये पॉसिबल है, संभव है? जी हाँ, बिल्कुल संभव है। ये वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी ज़रूर है क्योंकि इसके अंदर बहुत डिटेल में मैं गया हूँ, साथ ही साथ प्रैक्टिकल करके बताया ये सिस्टम को। तो, अ, ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी होगा, याद रखना। पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो को। तो अभी इस चीज़ को करने के लिए मैंने यहाँ पे एक टेम्परेचर सेंसर लिया गया है। ये टेम्परेचर सेंसर जिसको हम लोग बोलते हैं D H T eleven sensor. Okay, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ये D H T eleven sensor है क्या, इसके कितने प्रकार है, साथ ही साथ उसका कैसा काम करता है ये D H T eleven sensor, और electrical panel temperature, अगर electrical panel के अंदर टेम्परेचर बढ़ गया तो आपके ऐप पे नोटिफिकेशन कैसे आ सकता है, और साथ ही साथ आप कुछ चीज़ों जैसे कि फ़ैन हो गया या कूलिंग सिस्टम हो गया उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हो आपके मोबाइल के ऐप के ज़रिए। तो ये पूरी चीज़ें आज हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं। शुरुआत करते हैं D S T eleven sensor, यानी कि हमारा जो हीट और जिसको हम लोग टेम्परेचर और humidity सेंसर बोलते हैं। बेसिकली टेम्परेचर और humidity दोनों आप आपस में एक दूसरे पर रिलेटेड। टेम्परेचर यानी कि जिसको हम बोलते हैं तापमान, और humidity को इंग्लिश में, हिंदी में क्या बोलते हैं आइडिया नहीं है मुझे, लेकिन एक प्रकार से आप बोले कि मॉइस्चर बोल सकते हैं उसको। तो ये दोनों को मापने की इसके अंदर ताकत रहती है। इसके प्रकार दो है, एक डी एस टी इलेवन और डी एस टी ट्वेंटी टू। ये दोनों ही प्रकार, अ, हमारे लिए काम में आ सकते हैं। ज़्यादातर अगर आप मशीनरीज बड़ी है, ज़्यादा एक्सपेंसिव है तो डी एस टी ट्वेंटी टू का प्रयोग कीजिए, और छोटा-छोटा अगर आपको, अ, इस्तेमाल करना है, छोटी जगह पे लगाना है तो डी एस टी इलेवन भी आपके लिए काफ़ी है। डी एस टी इलेवन और डी एस टी ट्वेंटी टू के बीच में अगर डिफरेंस की बात करें तो, अ, डी एस टी इलेवन खास करके ज़ीरो डिग्री से लेकर पचास डिग्री तक आपको सेंसिटिविटी माप सकता है, जबकि D S T twenty two minus forty degree से लेकर एटी डिग्री दोनों के बीच में ये संभवतः काम करता है। डी एस टी इलेवन ट्वेंटी से eighty percent R H rating है, जबकि ये ज़ीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट यानी कि ज़्यादा एक्यूरेट है as compare to D S T eleven.
तो चलिए प्रोजेक्ट की ओर बढ़ते। प्रोजेक्ट में मैंने जैसे बताया electrical पैनल्स है हमारे पास, करेक्ट। हमें उसका टेम्परेचर मापना है। हालांकि उसके अंदर कुछ पैनल्स के अंदर ऑटोमेटिक सिस्टम रहता है, लेकिन इतना कारीगर नहीं, क्योंकि उसके अंदर एक छोटा सा फ़ैन रहता है। आप चाहे तो बड़े कूलिंग सिस्टम्स को भी आपके मोबाइल के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हो। ये जो आपको दिखाई दे रहा है अभी एनिमेशन के अंदर, ये एक मैनुअल है। ओके, मैं चाहूँ तो ये इसको हम लोग मोबाइल से ऑपरेट नहीं कर सकते, लेकिन मैं तो मोबाइल से ऑपरेट करना चाहता हूँ, करेक्ट। तो उसी के लिए मैंने क्या किया, अगर मान लो कि जैसे ही कोई वायर जलती है या टेम्परेचर हाई हो जाता है तो वो डेटा भेजेगा हमारे NodeMCU यानी कि हमारे माइक्रो कंट्रोलर को, जिसके साथ में लगा हुआ रहता है डी एस टी इलेवन। ये क्या करेगा, ये हमारे मोबाइल पे एक नोटिफिकेशन भेजेगा और हम लोग मोबाइल के ज़रिए ही इन वायर को बाईपास कर सकेंगे या हमारे कूलिंग सिस्टम को और तेज़ कर सके। ओके, तो हमें मौका मिल जाता है कि भाई हम हमारे सिस्टम्स को बचा सकते हैं। तो ये पूरा सिस्टम कैसे काम करता है, तो उसके लिए मैंने लिया हुआ एक माइक्रो कंट्रोलर जो कि है NodeMCU. दूसरा आई ये जो हमारा सेंसर है डी एस टी इलेवन, उसको लिया हुआ है। किसी चीज़ को ऑपरेट या बाईपास या चालू या बंद करने के लिए हम लोग ने रिले मॉड्यूल लिया हुआ है और स्मार्टफोन लिया है जिसके अंदर मैंने एक ब्लिंक ऐप को डाउनलोड किया हुआ है। सिंपल सी बात है, इतनी ही चीज़ें मैंने ली है, दूसरा कोई ज़्यादा सिस्टम्स मैंने तामझाम नहीं किया हुआ है। मैं बता दूं कि ये NodeMCU की कीमत लगभग दो सौ रुपये के आसपास है, डी एस टी इलेवन लगभग सौ रुपये के आसपास मिल जाता है, रिले मॉड्यूल भी लगभग सौ रुपये के आसपास, और ब्लिंक ऐप टोटली फ्री है। ओके, तो आज के इस वीडियो में हम लोग दो चीज़ें सीखेंगे। एक, हमारे टेम्परेचर चेक करेंगे electrical panel का हमारे मोबाइल के ऐप के ज़रिए, और दूसरा, अगर टेम्परेचर एक अबव निर्धारित टेम्परेचर से हाई हो जाए तो हमारा मोबाइल हमें नोटिफिकेशन भेजे और साथ ही साथ हम लोग हमारे कूलिंग सिस्टम को चालू या बंद कर सकें। ओके, ये ये छोटा सा मतलब ये दो प्रोजेक्ट आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले कनेक्शन करते हैं NodeMCU के साथ में। NodeMCU के साथ में मैंने हीट सेंसर यानी कि डी एस टी इलेवन को मैंने यहाँ पे ज्वाइन किया हुआ है, जिसमें वी सी सी जो पिन है डी एस टी इलेवन के उसको थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट के साथ में जोड़ा हुआ है, ग्राउंड पिन को ग्राउंड पिन के साथ में जुड़ा हुआ है, और उसका जो डेटा पिन है यानी बीच वाली पिन आपको जो नज़र आ रही है वो मैंने डी फोर पे लगाई हुई है। सिंपल से कनेक्शन मैंने किया हुआ है। ये पहला जो मॉड्यूल है हमारी टेम्परेचर को मापने का काम करता है, लेकिन हमें तो उसको कंट्रोल भी करना है कूलिंग सिस्टम को, तो उसके लिए मैंने रिले मॉड्यूल लिया है। रिले मॉड्यूल के अंदर नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तीन चार पिन नज़र आ रही है, हमें इसमें तीन ही पिन काम किए। मैं आपको, आप चाहे तो दो दो रिले मॉड्यूल का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने मेरे प्रोजेक्ट के लिए एक ही रिले मॉड्यूल का यूज़ किया है, ठीक है। तो एक वी सी सी जो है मैंने यहाँ पे वी इन पे दिया है, ग्राउंड को ग्राउंड पे कनेक्शन किया है, और आई एन वन जो है उसको मैंने कनेक्ट किया है डी सेवन के साथ में। मैंने यहाँ पे आपको बताने के लिए एक बल्ब का एडजस्टमेंट किया है, मैंने बल्ब ही लिया हुआ है, बल्ब का जो पॉजिटिव सिरा है वो काट के मैंने ये दोनों पिन्स पे लगा दिया और नेगेटिव बल्ब के साथ में डायरेक्टली टू थर्टी वोल्ट्स के साथ में अटैच्ड है। आप यहाँ पे कूलिंग सिस्टम के जगह पे फ़ैन या एग्जॉस्ट या कुछ भी लगा सकते हो, मैंने एग्जांपल के तौर पे बल्ब लिया हुआ है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इस जो NodeMCU के अंदर सबसे पहले प्रोग्राम एक लिखेंगे। हीट सेंसर को कनेक्ट करने के बाद प्रोग्राम लिखना पड़ता है हमें, क्योंकि प्रोग्राम के ज़रिए ही पूरा खेल है, करेक्ट।
तो हमारा आर्डिनो आईडी चालू कर देते हैं और उसके अंदर प्रोग्राम लिख देते हैं। लेकिन उसके साथ साथ में हम लोग हमारे मोबाइल में एक ऐप भी डाउनलोड करेंगे, ब्लिंक ऐप। ये भी टोटली फ्री है। ब्लिंक ऐप डाउनलोड करने के बाद अभी प्रोजेक्ट बनाने की शुरुआत करते हैं। याद रखिए, आगे बढ़ने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे ऑनलाइन कोर्सेज भी चालू कर दिए, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक है, electrical है, नोड एमसीयू है, आर्डिनो है, रास्पबेरी पाई है, Automation है, कंप्यूटर नेटवर्किंग है। वैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए हैं। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। ऐप का नाम है PlusPointTraining. इसके बाद अगर आपको कंप्यूटर या लैपटॉप के ज़रिए भी करना है कोर्सेज को, तो W W W dot plus point online dot com ये वेबसाइट में विजिट करके आप ऐप या वेबसाइट दोनों के ज़रिए कोर्सेज को कर सकते हो। अगर अधिक जानकारी चाहिए कोर्सेज के बारे में तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, जिस पे केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए, तो मैं सारी जानकारी आपको व्हाट्सएप के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अभी हम लोग ये जो नोड एमसीयू का कनेक्शन करके और ब्लिंक ऐप डाउनलोड कर लेते हैं और प्रोग्राम की सबसे पहले शुरुआत करते हैं।
ओके, दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पे ब्लिंक ऐप को डाउनलोड कर लिया है। मैं इसको पहले ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको इस तरीके का स्क्रीन नज़र आएगा, जिसमें आपको new project, new my app और कम्युनिटी। तो आपको सबसे पहले न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और हमें यहाँ पे लिखना है हीट Monitoring System. प्रोजेक्ट का नाम आप चाहे तो कुछ भी ले सकते हो। मैं यहाँ पे हीट कंट्रोल लिखता हूँ, ठीक है। और मेरा यहाँ पे चूज़ डिवाइस, तो मेरा यहाँ पे मैंने नोड एमसीयू को सिलेक्ट किया हुआ है, क्योंकि मैंने नोड एमसीयू माइक्रो कंट्रोलर लिया हुआ है, ठीक है। वाईफाई से ही चलाया गया और इसमें डार्क और लाइट ऐसे दो मोड है, तो मैं लाइट मोड करता हूँ ताकि हमारा स्क्रीन का रिकॉर्डिंग परफेक्ट हो सके और क्रिएट कर देता हूँ। जैसे मैंने क्रिएट किया, यहाँ पे हमें एक मैसेज आ रहा है कि authorise token code is send to your email ID. ये मेरी ईमेल आईडी पे उसने मैसेज कर दिया ऑथराइजेशन कोड, जिसकी हमें ज़रूरत हमारे आर्डिनो ऐप जब भी हम लोग डेवलप करेंगे, आर्डिनो के अंदर जो प्रोग्राम लिखेगा उसके अंदर ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। मैं फ़िलहाल इसको ओके कर देता हूँ और यहाँ पे हमारा ये सिस्टम panel नज़र आ रहा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, तो हीट कितना आ रहा है उसको मॉनिटर करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे प्लस का जो निशान दिख रहा है उस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे नीचे गेज नाम का जो ऑप्शन है उसको मैंने क्लिक किया, तो आपको यहाँ पे गेज नज़र आ रहा है। उस पर क्लिक, सिंगल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गेज लिख कर आ रहा है। यहाँ पे इनपुट दिख रहा है, तो इनपुट हमारा जो विजुअल वर्चुअल पिन नंबर सिक्स है, ये वर्चुअल पिन नंबर सिक्स जो है हीट मॉनिटरिंग का काम करता है हमारे प्रोग्राम के अनुसार। इसके लिए मैंने वर्चुअल पिन नंबर सिक्स लिया हुआ है और यहाँ पे मैं गेज की जगह पे लिखता हूँ टेम्प, यानी टेम्परेचर, ठीक है। और इसकी जो वैल्यू है वो ज़ीरो से लेकर वन ज़ीरो मैं उसी जगह पे हंड्रेड कर देता हूँ, क्योंकि सौ डिग्री तक हमें चाहिए। फॉन्ट साइज़ मैंने थोड़ा बड़ा कर लिया और फॉन्ट का जो कलर है वो रेड ले लिया है ताकि हमें आसानी से दिखाई पड़े, ठीक है। बाहर आ जाता हूँ मैं, तो बाहर आने पर आप देख सकते हैं कि Temperature Monitoring System हमारा रेडी हो चुका है। इसके बाद अगर आप Humidity सिस्टम भी इसी प्रकार से रेडी करना चाहो तो वापस प्लस पे जाइए, यहाँ पे आप जाइए वापस गेज के ऊपर, किधर गया गेज, ओके आ, ये रहा, उस पर जाइए और यहाँ पे मैं क्लिक कर पे यहाँ पे मैं लिखता हूँ Humidity.
ठीक है, एच यू एम मैंने लिखा है फिलहाल। और यहाँ पे पिन नंबर जो है उसका वर्चुअल पिन नंबर फाइव है, ठीक है, हमारे ऐप के अनुसार, हमने जो प्रोग्राम डिज़ाइन किया उसके अनुसार। और ये मैं पचास तक लेता हूँ, आप चाहे तो सौ तक लिख सकते हैं, कुछ भी लिखिए, मैं हंड्रेड तक लिखता हूँ, चलिए कोई बात नहीं। फॉन्ट कलर मैंने ब्लू लिया हुआ है और उसको मैं बाहर निकालता हूँ। यहाँ पे पुश जो है उसको वन सेकेंड पे करना है, क्योंकि हमें हर एक सेकेंड पे ये जो है डेटा मॉनिटरिंग चालू रखना है, ठीक है। और यहाँ पे भी उसी प्रकार से फर्स्ट वाले में पुश पे हम लोग ने क्लिक नहीं किया था, तो वन सेकेंड में सिलेक्ट कर लेता हूँ और बाहर आ जाता हूँ। तो इस तरह से ये दो चीज़ें मैंने कॉन्फ़िगर कर ली है। यहाँ पे सबसे पहला हमारा टास्क था, जैसे मैंने बताया कि इलेक्ट्रिक panel में कितना जो है हीट आ रहा है और Humidity है, वो हमें यहाँ पे इस ऐप के अंदर हमें बताने की कोशिश करेगा।
अभी आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कि मैंने प्रोग्राम ऑलरेडी लिख दिया है। हालांकि ये प्रोग्राम बहुत ही सिंपल है। मैंने क्या किया है यहाँ पे, सबसे पहला तो मैं टूल्स यहाँ पे गया हूँ, इंक्लूड लाइब्रेरीज़ में, स्केच में, इंक्लूड लाइब्रेरीज़ में, मैनेज लाइब्रेरीज़ में गया था। और यहाँ पे मैंने क्या किया, ब्लिंक नाम की जो ऐप है उसकी एक लाइब्रेरी है, रेडीमेड ही रहती है, उसको मैंने यहाँ से डाउनलोड कर लिया है। कैसे डाउनलोड किया है, तो लाइब्रेरी मैनेजर के अंदर आपको यहाँ पे जो नज़र आ रहा है, अभी मेरी लाइब्रेरी जो है लोड हो रही है, तो कुछ समय लगेगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है और लिखना है B L Y N K, okay. और यहाँ पे एंटर दबाने पर ये लाइब्रेरी है, मैंने इसको अपडेट या इंस्टॉल कर दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉल मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद मैंने क्या किया, फाइल में गया हूँ, एग्जाम्पल्स में गया हूँ, ब्लिंक के अंदर गया हूँ, आपको दिखाई दे रहा है ब्लिंक। उसके बाद मोर, मोर के अंदर डी एस टी इलेवन, ठीक है, उस पर क्लिक किया है। तो यहाँ पे पूरा रेडीमेड प्रोग्राम है जो मैंने यहाँ पे, वही मैंने यहाँ पे उतारा हुआ है, ठीक है। कुछ थोड़े से चेंजेस है, जैसे कि यहाँ पे इथरनेट डॉट एच, उसकी हमें ज़रूरत नहीं है तो मैंने निकाल दिया है। और यहाँ पे blink sample ethernet dot H, उसके यहाँ पे E S P eight two six six H, इसको मैंने किया है। साथ ही साथ ये चीज़ मैंने इंक्लूड करी है क्योंकि मैं वाईफाई के ज़रिए, यानी कि हमारे रूम के अंदर जो वाईफाई है उसके ज़रिए मैं लेने वाला हूँ, ठीक है। तो ये मैंने ले लिया। इसके बाद में यहाँ पे कैरेक्टर्स, ये भी रेडीमेड ही था, यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे, यहाँ पे देखिए योर ऑथोराइज टोकन। तो ये टोकन मैंने कहाँ से लाया हूँ, ये टोकन मुझे मेल आया, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया जब ये ऐप के अंदर मैंने बताया कि ऑथोराइज टोकन को लोग ने मेल कर दिया है, तो वहाँ से मैंने इस टोकन को कॉपी पेस्ट किया हुआ है। साथ ही साथ एस एस आई डी में मैंने मेरा रूम का जो राउटर लगा हुआ है इंटरनेट का, उसका आईडी और उसका पासवर्ड लिख दिया है, ठीक है। बाद में पिन डिफाइन टू लिखा हुआ है, डी एस टी इलेवन सेंसर मैंने लिया हुआ है। अगर आप डी एस टी ट्वेंटी टू या ट्वेंटी वन लेते हो तो यहाँ पे आपको जो है इसको खाली चालू कर देना, फिलहाल मैंने उसको बंद रखा हुआ है। बाकी ये पूरा रेडीमेड है, इसमें मैंने कोई भी चेंज नहीं किया हुआ है, ठीक है। ये पूरा का पूरा चीज़ जो है वो सेम टू सेम ही रखा हुआ है। खाली यहाँ पे ब्लिंक डॉट बिगनिंग के अंदर मैंने एस एस आई डी और पासवर्ड को ऐड कर दिया है। बस इतना ही प्रोग्राम है, बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम है। चलिए प्रोग्राम को फटाफट से अपलोड कर देते हैं नोड एमसीयू में।
ओके, तो दोस्तों देखो यहाँ पे मैंने नोड एमसीयू के साथ में हीट सेंसर को कनेक्ट किया हुआ है। अभी हमारा प्रोग्राम ट्रांसफ़र हो रहा है, मैं यहाँ पे आपको दूसरे मोबाइल से बता देता हूँ। ये प्रोग्राम ट्रांसफ़र हो रहा है। प्रोग्राम ट्रांसफ़र होने के बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे 61% प्रोग्राम को ट्रांसफ़र किया गया है, 70,
84, 92, 100%। अभी जैसे ही प्रोग्राम ट्रांसफर हो गया, आप यहाँ पे इस सीरियल मॉनिटर को चालू कर सकते हैं। सीरियल मॉनिटर में रेडी करके लिख कर आ रहा है अभी, और कुछ ही सेकंड्स में अगर रेडी प्रॉपर आ रहा है लिख कर, तो यानी समझो कि आपका जो है ऐप वो है परफेक्ट काम कर रहा है, यानी कि आपका जो हीट मॉनिटरिंग सिस्टम है वो प्रॉपरली काम कर रहा है। ये देखिए यहाँ पे रेडी लिख कर आना चाहिए दोबारा। ओके, यहाँ पे आ रहा है ब्लिंक रेडी। ओके, यानी कि हमारा जो नोड एमसीयू प्रॉपरली कनेक्टेड है और सही तरीके से काम भी कर रहा है। तो चलिए अभी ऐप पे देख लेते हैं क्या असर हो रहा है।
ओके दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे हमारा सिस्टम तो लगा हुआ है, साथ ही साथ मैंने ऐप को भी चालू कर दिया है। ऐप के अंदर मैं प्ले का बटन दबा तो ये प्ले का बटन है जो त्रिकोण वाला बटन दबा रहा है। जैसे ही प्ले का बटन दबाया तो यहाँ पे टेम्परेचर और Humidity हमें नज़र आ रही है। टेम्परेचर जो है 36.1 है और Humidity जो है 36 है, करेक्ट। अभी मैं क्या करता हूँ, मैंने एक लाइटर लिया है और ये जो हमारा सेंसर है उसके बाजू में थोड़ा सा आग लगा देता हूँ, करेक्ट। तो देखते हैं कि टेम्परेचर में कुछ असर होता है कि देखिए टेम्परेचर तुरंत बढ़ना चालू हो गया, 36.3, 36.9 दिख रहा है, 37 तक चला गया, दिख रहा है। और जैसे ही मैं ये बंद करूँगा तो थोड़ी देर तक उसका असर रहेगा और धीरे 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 जो है टेम्परेचर जो है अभी जैसे थर्टी थर्टी सेवन पॉइंट नाइन आ गया है, थोड़ी देर तक आगे बढ़ेगा, जितने जितने देर तक ये गर्म रहेगा, जैसे जैसे गर्म ठंडा होने की शुरुआत हो जाएगी ये जो है टेम्परेचर धीरे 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 डाउन हो जाएगा, करेक्ट। यानी अगर मैंने ये सिस्टम को, ये जो मैंने नोड एमसीयू और हीट सेंसर जो लगा, ये सिस्टम को अगर मैंने electrical panel में लगा दिया है तो आप कहीं से भी वर्ल्ड में कहीं से भी आपके panel पे कितना अभी हीट है या कितना Humidity है आपके मोबाइल पे आप चेक कर सकते हो ये सिस्टम के ज़रिए। अभी हम लोग नेक्स्ट टास्क क्या है हमारा कि हमें क्या करना है कि भाई ये जो टेम्परेचर जो 37.7 है अभी मान लो 37 के अबव जाएगा तो एक फ़ैन चालू कर देना है, ओके। और 36.5 के नीचे आ गया तो फ़ैन को बंद कर देना ऑटोमेटिकली। ऐसा कोई सिस्टम मुझे बनाना है। तो चलिए वो कैसे बनाते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं करना, इस पे खाली केवल एक रिले ऐड करना है, जैसे आपको ये डायग्राम में दिख रहा है, रिले ऐड कर लीजिए और सिस्टम पूरा रेडी कर लीजिए। और ऐप के अंदर क्या चेंज करना है तो पहले मैं ऐप में बता देता हूँ और बाद में रिले जो मैं कनेक्शन करूँगा उसके बारे में बताता हूँ, ठीक है।
अभी मैं प्रोग्राम में क्या चेंजेस करने वाला है, जो Humidity है उसकी फ़िलहाल हमें ज़रूरत नहीं है, तो उसको मैं क्लिक करता, ये स्टॉप कर देता हूँ पहले तो प्रोग्राम को, और इस पर क्लिक करके ऊपर आप देख सकते हैं रिसाइकल बिन, वहाँ पे मैं डाल देता हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरा एक ऐड करता हूँ क्योंकि हमें नोटिफिकेशन चाहिए हमारे मोबाइल में, इसलिए नोटिफिकेशन को मैंने ऐड कर दिया। और साथ ही साथ मैं और एक ऐड करता हूँ विजेट जो है यहाँ पे इवेंटर, ठीक है, इवेंटर को ऐड किया। ये मतलब तीन ही चीज़ अभी मेरी स्क्रीन पे, टेम्परेचर है, नोटिफिकेशन और इवेंटर है, ठीक है। अभी मैं इवेंटर पे क्लिक करता हूँ। इवेंटर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऐड न्यू इवेंट, उस पर मैंने क्लिक किया। यहाँ पे ऐड न्यू इवेंट में आपको नज़र आ रहा है कि व्हेन, यानी कि कभी इसका इस्तेमाल करना है, तो उस पर क्लिक किया तो टेम्परेचर जो है नीचे आपको दिखाई दे रहा है टेम्परेचर वी सिक्स, तो मैं उसको क्लिक करता हूँ।
यानी इसका मतलब ऐसा हुआ कि अगर मेरी वी सिक्स की जो पिन है, यानी कि टेम्परेचर की जो पिन है, इस हायर देन या उसकी जो वैल्यू है अगर वो बढ़ जाती है, इस हायर देन मैं यहाँ पे लिखता हूँ 37, मतलब 37 डिग्री से अगर बढ़ जाती है उसकी वैल्यू, तो क्या होना चाहिए, तो टर्न ऑन पिन जो दिख रहा है आपको उसको मैंने क्लिक किया, टर्न ऑन पिन। तो यहाँ पे हमें डिजिटल पिन नंबर 7 जिस पे हम लोग ने रिले लगाया हुआ है उसको मैं चालू करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा टर्न ऑन डी सेवन। साथ ही साथ सेंड नोटिफिकेशन जो दिख रहा है आपको उस पर भी मैंने क्लिक कर दिया। सेंड नोटिफिकेशन में लिखूंगा द टेम्परेचर इज, मैंने कुछ भी लिखा है यहाँ पे, T M P is too high. यहाँ पे मैंने जो लिखा हुआ उस पर मत जाइए, मतलब आप समझने की कोशिश करें कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है, और फिर मैं ओके दबा देता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं ओके दबा देता हूँ ये पहला इवेंट हमारा रेडी हो गया। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इवेंट 1। और एक मैं इवेंट यहाँ पे ऐड करने की कोशिश करूँगा वैन, तो वैन के ऊपर टेम्परेचर वी सिक्स के ऊपर अगर इस लोअर देन, क्योंकि मैंने बल्ब चालू किया यानी कि एयर कंडीशन समझो चालू किया तो बल्ब भी तो हो, बंद भी तो होना चाहिए, तो अगर 36.5 डिग्री हो जाता है यानी कि 36.5 या 36, समझो मैंने 36 लिया या समझो 36.5 ही रहने देते हैं क्योंकि मेरे रूम का टेम्परेचर शायद उससे ज़्यादा है, तो क्या होना चाहिए कि टर्न ऑफ, अ, ऑन पिन है तो टर्न ऑफ पिन पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे जो डी सेवन जो हम लोग ने चालू किया था, अ, जब भी टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ये ऑफ हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने टर्न, अ, टर्न ऑफ डी सेवन ऐसा मैंने लिखा। साथ ही साथ मुझे नोटिफिकेशन आना चाहिए कि द टेम्परेचर इज नॉर्मल, ठीक है, ऐसा मुझे मैसेज आना चाहिए, मुझे नोटिफिकेशन आना चाहिए मेरे मोबाइल के ऊपर, ठीक है। तो मैंने ये दूसरा इवेंट भी रेडी कर दिया। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है अभी दो इवेंट है, इवेंट 1 और इवेंट 2। आप चाहे तो तीसरा भी इवेंट लग सकता है, लेकिन फिलहाल हमारे लिए दो इवेंट, अ, सफिशिएंट है, ठीक है। तो हम लोग ने ऐप में इतना ही खाली चेंज किया है। अभी हम लोग क्या करते हैं, प्रोजेक्ट को चालू करते हैं हमारे और देखते हैं कि नोटिफिकेशन आ रहा है क्या।
ओके, तो जैसे आपको नज़र आ रहा है अभी मैंने यहाँ पे सब कनेक्टेड है और मैंने, अ, मेरा जो आर्डिनो ऐप है उसको भी मैंने चालू कर दिया। अभी आपको डिग्री दिखाई दे रहा है 30.5 डिग्री, ठीक है। मैंने उसको रन कर दिया ऑलरेडी। अभी मैं क्या करता हूँ, लाइटर लेता हूँ और थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। याद रखें हमारे इसके अनुसार 37 के अगर अबव जाता है तो हमारी जो लाइट है वो चालू हो जानी चाहिए। तो मैं उसको ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए टेम्परेचर धीरे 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 बढ़ रहा है। ओके, देखिए टेम्परेचर धीरे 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 बढ़ रहा है, 32 हो गया है,
Thirty three, thirty four, thirty four point six, thirty five, thirty six, thirty seven पे चालू हो जाना चाहिए, 36.5, ये देखिए चालू हो गया और हमें नोटिफिकेशन भी आ गया है the temperature is too high, जो हम लोग ने स्पेलिंग मिस्टेक किया तो हमें दिखाई दे रहा है। और अभी देखिए लाइट भी चालू हो गया है और हमें नोटिफिकेशन भी आ गया है। और जैसे ही टेम्परेचर अगर 36 के नीचे जाएगा, नहीं 36.5 के नीचे जाएगा, तो हमारा जो बल्ब है वो बंद हो जाना चाहिए। साथ ही साथ हमें एक नोटिफिकेशन भी आना चाहिए कि भाई द temperature is normal करके, जैसे हम लोग ने सेट किया था, करेक्ट। क्योंकि 36.5 पे लाइट बंद होगा और हमें एक नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। तो देखते हैं 37.8, 36, 36.5 हो जाएगा और ये हो जाएगा बंद, ओके। और यहाँ पे हमें नोटिफिकेशन आ गया द temperature is normal करके, करेक्ट। और जैसे ही अगर मैं वापस से, अगर मैं लाइटर चलाऊँ यहाँ पे और वापस से टेम्परेचर जैसे ही हाई जाएगा, ये देखिए 37 के अबव हो जाएगा और चालू हो जाएगा लाइट, ये देखिए चालू हो गया और नोटिफिकेशन भी आ गया the temperature is too high, okay दबा दिया मैंने। तो दोस्तों आपने देखा किस तरीके से मैंने ये प्रोजेक्ट बनाया, काफ़ी सिंपल था, आप भी खुद बनाकर देखें इस टाइप के प्रोजेक्ट को। और अगर आपको डिटेल चाहिए ऑनलाइन कोर्सेज के, हम लोग ने बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट बनाए ऑनलाइन कोर्सेज में, आपको खुद को बनाने के लिए सिखाया गया, एकदम डिटेल में बताया हुआ है, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए व्हाट्सअप नंबर है, उस पर आप खाली मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए, तो मैं बहुत बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट है दोस्तों, आप खुद कर सकते हैं IOT के रिलेटेड सभी प्रोजेक्ट्स, ठीक है। और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है।
आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। याद रखिए कि वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो को। और अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.